एक हम नई खबर आपके सामने लाए हैं रिशीकेस के नजदीक अटाली गाउं है यहां पर भी रेल प्रोजेक्ट कंडपिराग रेल योजना चल रही है कंडपिराग रिशीकेस की यहां पर लगातार जिस तरह से सुरंग काम चल ला है इसके ऊपर एक गाउं है अटाली इस इसमें लगातार भू दसाओ हो रहा है मकानों में दरारे आ गई है और जिस आप देख सकते हैं कि यहां पर जो खेट की भूमी है इनकी किसानों की यह लगातार धसाओ की वज़े से बैठती जा रही है इसमें यह जो कंड़ फूट की घ्री चोड़ाई जो है इसमें अभी दरारे आई हैं और इससे आगे हम आपको दिखाएंगे जो तिरपाल जो डाली गई है कारेदाई सस्ता द्वारा उसमें कमसा पांस पूट चौड़ी दरारे आ चुकी हैं और खेद लगातार धस्ते जा रहे हैं हमारे यहां जैसे आपको दिख रहा है सुरंग का गाम चल रहा है जो रेलवे जो प्रोजेक्ट आया है उसके कारणी यहां पर सुरंग की जा रही है और उससे क्या हो रहा है कि हमारे घरो में ध्रारही पढ़नी सुरू रही है अबी तो सर्काम जब मुलने हमारे घरोरही पढ़ने सुरू ही ते accurately हो तो हमने मंत्रीं को बताया जो वीहां कि दिन बढ़ती ही जा रहे हैं कि हम ANDREW ऎको लगता है धुठी dependence के हमें कहीं हैं और स्थापिट करने का सोचे हम कब तक यह किए चैनल का नुक्सान आITT करे हम कर दो कि दिखते हैं जब रेल आई यहां तो अप्चिबिटी नम के दिखते हैं कि मकान में दराड पड़े रहे कि खेत में दराड है समस्यता बहुत कुछ है यह अटाली गाउं है इसमें अधिकांस गरीब किशान यहां पर रहते हैं और इसके बावजूत भी ग्रामिनों की समस्या को सुनने वाला कोई नहीं है लगातार सरकार से गौहर लगा रहे है कि गाउं को या तो विस्तापन किया जाए या फिर इनकी जो भूमी का जो नुकसान हो रहा है उसकी बरपाई की जाए अटाली गाउंस से नवाल टैंस के लिए रजनीश कुमार